सात साढ़े तीन तीन फुट पर जी।
तीन तीन फुट पे खूड़ निकाल दिए।
जी जी।
साढ़े तीन फुट के खूड़ में हमने एक में तो लगाई पहले मिर्च और एक में एक आंख जिस तरह गन्ने में होती है ना, सीधी आंख ऊपर को जो होती है ये ये इसी दिशा में एक गलूर काट के, इतना इतना गलूर काट के और गाड़ दिया।
जी। जी। जी जी। अच्छा अच्छा खड़ा गलू रखा जी आपने?
एक में मिर्च की पौध गाड़ते चले गए कूड़ में पानी करने पे, और एक में ये गाड़ते चले गए।
अच्छा जी। जी जी।
तो हमारे बीघे में कुल मात्र पचास किलो बीज लगा और लेबर भी हमारे इनका
अच्छा जी अच्छा। अच्छा जी। साथियों नमस्कार। देखिए भाइयों, आज हम पहुँचे हैं राजपुर गांव में और एक आज हमें बहुत ही प्रगतिशील किसान मिले जो खेती में अपने बदलाव सब्जी वगैरह, केले, पपीते, मिर्च और टमाटर की भी खेती कर रहे हैं। तो अब हम इनके दूसरे प्लॉट पर आए हैं चौधरी साहब के, जिसमें इन्होंने केले की वैरायटी जी नाइन और उसके साथ में जो है ये गन्ने की वैरायटी। ये कौन सी चौधरी साहब?
चौरासी छत्तीस।
अच्छा चौरासी छत्तीस, ये जो बोनी वैरायटी बोली जा जी।
हाँ जी हाँ, ये रस के लिए काफ़ी अच्छी होती
हाँ जी। जी जी जी। तो देखिए भाइयों, इन्होंने लगभग यहाँ तीस बीघे इनका इसमें केले की फसल ले रखी है इन्होंने छत्तीस बीज में। तो जी इसके बारे में बताओ जी थोड़ा सा, जो आपने गन्ने की बुआई करी जी, ट्रेंच विधि से करी जी?
है। नहीं, ये गन्ने की जो बुआई है हमने साढ़े तीन तीन फुट पे
जी। साढ़े तीन तीन फुट पर जी।
खूड़ निकाल दिए।
जी जी।
साढ़े तीन फुट के खूड़ में हमने एक में तो लगाई पहले मिर्च और एक में एक आंख जिस तरह गन्ने में होती है ना, सीधी आंख ऊपर को जो होती है ये ये इसी दिशा में एक गलूर काट के, इतना इतना गलूर काट के और गाड़ दिया।
जी। जी। जी जी। अच्छा अच्छा खड़ा गलू रखा जी आपने?
एक में मिर्च की पौध गाड़ते चले गए कूड़ में पानी करने पे, और एक में ये गाड़ते चले गए।
अच्छा जी। जी जी।
तो हमारे बीघे में कुल मात्र पचास किलो बीज लगा और लेबर भी हमारी कम लगी उसमें।
अच्छा जी अच्छा। अच्छा जी। जी।
हमारा मानना ये था कि हमारा इतने केला लगेगा इतने हमारी मिर्च हो जाएगी।
जी। बिल्कुल।
देखो मिर्च में तो वायरस आ गया, पिछले साल बहुत ज़बरदस्त वायरस आया, तो मिर्च ने ज़्यादा प्रॉफिट तो दिया नहीं, पर मैं एक मानता हूँ कि गेहूँ की फसल जैसी होती है उतनी उनने बचत दे दी, पाँच हज़ार रुपये की उन्होंने शुद्ध बचत दे दी थी उसमें।
अच्छा जी अच्छा। जी। अच्छा अच्छा।
और उसका एक रीज़न ये लिया वो था हमारा कि भाई इसमें हमारी मिर्च जुत के फिर हरी खाद हो जाएगी इस खूड़ में, तो फिर हमने मिर्च वो जुतवा के और उसमें फिर केला लगा दिया।
जी जी। अच्छा अच्छा।
तो इस खूड़ में जिसमें गन्ना लगा हुआ, ये लगा हुआ है केला, इस खूड़ में पहले मिर्च थी और उसमें हरी खाद के पर्पज से वो भी हो गया, भाई हमारी ज़मीन का ठीक से बना रहा हिसाब।
जी जी। अच्छा अच्छा, इसमें मिर्च थी। जी जी जी।
और फिर हमने उसमें ये पंद्रह जुलाई को इसमें केला लगा दिया।
पंद्रह जुलाई को जी।
हाँ,
तो इसकी केले की वैरायटी ये जी नाइन कहाँ से लाए थे जी आप?
ये हमने टेरी कंपनी है यहाँ पे गुड़गांव,
अच्छा जी।
तो वहाँ से ली।
तो यहीं पे उपलब्ध करा दे जी?
हाँ, वो यहीं पे पहुँच दी थी उन्होंने, यहीं पे पहुँच दी थी हमने।
अच्छा अच्छा। तो इसकी पेड़ के हिसाब से आता होगा जी तो?
ये हाँ, टिश्यू कल्चर की पौध आती है, ये अट्ठारह रुपये की पौध आई थी।
जी जी। अच्छा अच्छा। तो जी इसमें फिर इससे बाद में गन्ना कितना बड़ा हो गया था जब आपने केला लगाया?
गन्ना तो जुलाई में असलियत में छत्तीस की ज़्यादा बढ़फार तो होती नहीं मेरे ख्याल में।
जी जी।
गन्ना हो रहा होगा ये पत्तों सही तीन चार फुट का हो रहा होगा उस टाइम।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो पचास किलो का आपका बीज लगा जी।
हाँ पचास किलो का बीज लगा इसमें इसमें और मिर्च के साथ साथ ये प्रॉफिट रहा हमारा।
हाँ तो मिर्च के साथ में। जी जी।
जो मिर्च में स्प्रे कर रहे थे तो गन्ने पे भी स्प्रे होती। तो इसका लाभ भी मिला हमें।
बिल्कुल बिल्कुल।
गन्ना जो है हमें बहुत ही कम लागत में ही हमारा गन्ना हुआ।
हाँ जी।
और मेरा मानना तो ये है गन्ने को देख के और आप देख रहे हो शायद ये गन्ना हमारी जो जो हमारी साधारण बुआई का गन्ना रहे शायद उससे कम ना निकले।
जी जी। उससे कम ना निकले। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसमें हम बड़ा सुरक्षित महसूस कर रहे जब हम पहले खुले खेतों में केले की खेती कर रहे थे तो पाले से अगर खराब हो जाए, जैसे पिछले साल में जोतना पड़ गया था केला तो उस सब बचे रहेंगे हम।
अच्छा अच्छा। जी जी। जी जी।
और हमारी पौध, भाई देखो आप इधर कितनी अच्छी अच्छी पौध हो रही हैं।
अच्छा अच्छा। जी जी।
ये हाँ तो बहुत अच्छी
देखिए भाई ये पूरा खेत है इनका ये बहुत लंबा। अच्छा एक चीज़ बताओ जी केले में क्या एवरेज आ जा जी फिर भी लगभग जैसा केला लगा रहे जी किसान?
देखो, केले में सबसे बड़ी चीज़ ये अगर हमारा समय से केला आ जाए, हमारे क्षेत्र में जब पाला पड़ने लगे, जब ठंड होने लगे तो केले पे कलर नहीं आता फिर।
जी जी। जी। अच्छा अच्छा।
तो इसका मज़ा ये है कि हम सितंबर, अक्टूबर में केले की फ़सल ले लें, पंद्रह नवंबर तक एंड करते हैं उस टाइम पे हमें सितंबर, अक्टूबर में मांग भी अच्छी रहती है, भाव भी अच्छे रहते हैं।
अच्छा जी। जी।
ये है केले की दस रुपये, दस बारह रुपये का भाव हमें मिल जाना चाहिए उन मौसम में।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जी ये एक साल की फ़सल है दो की?
ये पौधा और पेटी गन्ने की तरह।
हाँ हाँ दो साल की तरह।
हाँ दो साल की।
हाँ जी हाँ जी। तो ये आपका जो छत्तीस का है जी ये प्लॉट ये आपके रस में जाएगा सारा?
हाँ। हाँ संभावनाएँ तो बात तो मेरी ऐसी हो रही है, पर किंतु मैं विश्वास उस समय करता हूँ जब हमारे खेत का माल जाके और हमारे हाथ में कितने पैसे आए।
जी जी जी। पैसे आ जा हाँ सही बात है।
बात हो रही है, आ रहे हैं फ़ोन कि हम रस में ले जाएँगे जी से।
जी जी। अच्छा अच्छा।
हाँ।
हाँ वेराइटी ये वैरायटी रस में ही जाओ जी ज़्यादा से।
हाँ रस में सीधा गन्ना रहता है तो सब दिल्ली रस में चले
जी जी जी। ट्रंच का खुला करना रसवाई में ज़्यादा जाता है।
हाँ।
तो भाइयों अच्छे रस में दाम भी मिल जाते हैं किसान को नगद का पैसा मिल जाता है और केले की फ़सल तो इसके साथ में चली रही है। तो चौ साहब एक बात बताओ जी केले की फ़सल लगभग एक बीघे में कितना इसमें आ जाए जी हिसाब किताब?
एक बीघे में लगभग लगभग हमारा ही मान के चलो आप बचत मान के चलो भाई बीस और पच्चीस हज़ार आ जानी चाहिए।
बचत बताइए बस।
शुद्ध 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 बचत शुद्ध बचत।
बीस पच्चीस हज़ार। अच्छा अच्छा शुद्ध बचत। और इतने का कम से कम बीस हज़ार का गन्ना भी निकलेगा जिसमें अगर रस में चला गया था जी।
हाँ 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 हाँ
हाँ बिल्कुल। तो देखिए भाइयों पचास हज़ार रुपये बीघा तक का या चालीस तक का मान सकते हैं आप एक बीघे से किसान अपनी आमदन ले सकता है। लेकिन उसके लिए भाइयों बहुत ही मेहनत और जागरूक किसान बनना पड़ता है, तब जाके चालीस हज़ार मिलेंगे, वरना अपना पंद्रह बीस हज़ार का गन्ना काटो जाओ और अपना
हाँ ये शुद्ध बचत।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए भाइयों कितनी अच्छी जानकारी हमारे चौधरी साहब ने दी और ये जो इनका चौरासी छत्तीस का प्लॉट है, पूरा इन्होंने तीस बीघे गन्ना लगा रखा है और साथ में जी नाइन केले की वैरायटी लगा रखी है। तो काफ़ी अच्छा मुझे लगा है और इन्होंने बहुत ही अच्छी जानकारी भी दी। ये देख सकते हैं दोनों साइड में बहुत ही बढ़िया खेत लगा हुआ है।
तो गिरने की समस्या इसमें है ही नहीं जी।
हाँ गिरने की समस्या नहीं है।
अच्छा कीड़े वगैरह की भी समस्या कम है जी इसमें, चौरासी छत्तीस में।
कीड़े की तो हमारी नूनी ज़्यादा ही चूँकि पहले तो मिर्चों में कवर हो गया हमारा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
उसमें स्प्रे मिर्चों ने ये तो हमें लाभ मिला ही जो हुई वो तो हुई।
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल सही बात है।
उनके साथ में हमें दवाइयाँ जो हैं इसमें ज़्यादा डालनी नहीं पड़ी।
जी जी। अच्छा आप बाकी आपका ट्रंच का ये अड़तीस का हो गया जी आगे।
हाँ ट्रंच का इसका हम तो बुआई असल में ट्रंच की करते हैं थोड़ी बुआई में रखते हैं।
अड़तीस में तो बीमारी बहुत। अच्छा ट्रंच की कर रहे जी।
हाँ।
तो देखिए भाइयों, <clears throat> ये इनका।
मेरा मानना मेरा मानना ये है कि हम अपनी बचत वो खर्च घटा दें और बच बचत बढ़ा दें और ज़मीन को सुरक्षित रखें।
जी जी। हाँ जी। बचत बढ़ा ले बिल्कुल बिल्कुल।
ज़मीन भी हमारी उपजाऊ रहनी चाहिए उस हिसाब से हमें खेती करनी।
बिल्कुल। जी जी। तो देखिए भाइयों, चौधरी साहब ने बहुत अच्छी जानकारी दी। आपको ज़रूर पसंद आएगी, कमेंट करके बताना। नमस्कार।